नमस्कार दोस्तों, आज का प्लान 31 बाई 31 फीट के प्लाट के ऊपर रेडी किया गया है। काफ़ी यूज़फुल आपकी ये जानकारी होने वाली है, क्योंकि पूरा प्लान वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग बनाया गया है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, आज का जो ये घर है ये Purv_Mukhi_Ghar है। अगर आपका Purv_Mukhi मकान है तो इस प्लान को देखने के बाद में आप अपने घर को वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग आराम से बना सकते हैं। प्लान को पूरा अच्छे से समझिए, बीच में मैं आपको ये भी बताऊंगा कैसे आप इस घर को बहुत कम खर्चे में अच्छे से बना सकते हैं। सबसे पहले देखिए, बात करते हैं प्लाट की, तो 31 फीट इसकी चौड़ाई है आगे से और 31 फीट ही पीछे से चौड़ाई है। लंबाई भी 31 फीट है दोनों तरफ से, ठीक है। यानी कि ये चौकोर प्लाट है, चारों दिशाएं इसकी 31 फीट की चौड़ाई में है, ठीक है। चौड़ाई लंबाई सेम है 31 31 फीट। 960 स्क्वायर फीट टोटल आपके घर का मेजरमेंट होगा, यानी 960 स्क्वायर फीट में आपका इतना शानदार घर आराम से बन जाएगा। लगभग खर्चे की बात करते हैं हम तो 9 से 10 लाख रुपए के बीच में आपका इसका खर्चा बैठेगा। वैसे देखिए, जो आपका एवरेज खर्चा है वो मैंने आपको बताया है। ऐसे तो खर्चा करने को आप 1 करोड़ भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है, पर जो घर बनाने में खर्चा आता है वो 9 से 10 लाख रुपए आएगा। और गांव का और सिटी का थोड़ा बहुत फ़र्क रह सकता है, क्योंकि लेबर वगैरह और अदर जो चार्जेज होते हैं वो अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। और जो निर्माण सामग्री होता है उसका भी रेट में अंतर आ सकता है, बट 9 से 10 लाख एवरेज मैंने आपको बताया, इससे थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है। अब देखिए, 107 स्क्वायर यार्ड में टोटल आपका ये घर बन रहा है, ठीक है। दिशाओं को आप यहाँ से समझ सकते हैं, इधर पूर्व दिशा है, इधर पश्चिम दिशा है, इधर नॉर्थ है यानी कि उत्तर दिशा है, इधर साउथ है, दक्षिण दिशा है। घर के अंदर एंटर करते हैं तो वास्तु के अकॉर्डिंग अगर आपको घर बनाना है तो देखिए रोड है आगे, रोड से एंटर करते हैं तो यहाँ पर इतना स्पेस है, इसमें से आप कितना भी स्पेस यूज कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ तक आप गेट लगा सकते हैं, ठीक है। आराम से आप गेट लगाइए, बड़ा लोहे का गेट लगेगा। अंदर जाते ही 11 बाई 13 फीट की पार्किंग एरिया मिलेगा आपको। काफ़ी यूज़फुल पार्किंग एरिया, आराम से आपकी बाइक, स्कूटी या फोर व्हीलर आराम से आप पार्क कर सकते हैं, उसके बाद भी आपकी जगह बच जाएगी। इधर ये जो आप गोल निशान देख रहे हैं, यहाँ पर आपको पानी का भूमिगत स्टोरेज टैंक बनाना है जो धरती के अंदर बनता है, ठीक है। तो ये आपका ईशान कॉर्नर है दोस्तों, ईशान कॉर्नर ओपन रहेगा तो घर में धन और सुख का जो इंट्रेंस होगा वो काफ़ी अच्छा रहेगा, घर में सुख और समृद्धि आएगी। यहाँ से आप इधर एंटर करते हैं तो हमने घर की मेन चौखट इधर दी है, उत्तरमुखी करके चौखट दी है। उत्तर और पूर्व दोनों बेस्ट होती है, उत्तरमुखी चौखट दी है, धन का फ्लो काफ़ी अच्छा रहता है उत्तरमुखी घर में। अब देखिए इधर आप अंदर एंटर करते ही ग्यारह बाय बारह फीट का आपका हॉल आ गया, यानी कि घर का लिविंग एरिया है।
पूरे स्थान को काफ़ी साफ़ सुथरा अच्छे से रखें। अपने जो ब्रह्म स्थान होता है, आंगन होता है, उसका विशेष आपको वास्तु का ध्यान रखना चाहिए। हमारे स्वास्थ्य का, ब्रह्म स्थान का बहुत फ़र्क पड़ता है वास्तु का। इधर एंटर करते हैं तो ईशान कॉर्नर के अंदर हमने देखिए पूजा घर दिया है। ग्यारह बाई पाँच फीट का हमने स्पेस आपको दिखाया है। आप चाहें उतना स्पेस इसका यूज कर सकते हैं, पाँच बाई पाँच भी कर सकते हैं। बीच का जो साढ़े पाँच फीट स्पेस रहेगा वो आप छोड़ सकते हैं। ग्यारह बाई पाँच फीट का स्पेस आपको दिखाया गया है। इधर एंटर करते हैं तो रसोई घर दिया गया है। सात फीट तीन इंच बाई नौ फीट का रसोई घर है। अग्निकोण के अंदर रसोई घर दिया गया है। वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग काफ़ी शुभ रहेगा। एक खिड़की आपके इधर ओपन की गई है, एक खिड़की इस साइड में ओपन की गई है। रसोई घर का काफ़ी अच्छा वेंटिलेशन रहेगा। ठीक है, अब गेट की बात करते हैं। यहाँ रसोई घर का गेट लगेगा, दोनों खिड़कियाँ इधर लगेगी। इधर एंटर करते ही आंगन से इधर देखिए रसोई घर के ठीक पास में काफ़ी बड़ी आपकी जो सीढ़ियाँ दी गई है, ये सीढ़ियाँ पूरी वास्तु के अकॉर्डिंग जा रही है। ठीक है, दक्षिण की दीवार में सीढ़ियाँ, नीचे हॉल में एक खिड़की इधर खुलेगी। सीढ़ियाँ इस टाइप में देने का मेन कारण ये होता है, चौकोर सीढ़ियाँ दी गई है, नीचे का पूरा हॉल आपके यूज रहेगा, नीचे का जो स्पेस रहेगा यूजफुल रहेगा। आप यहाँ पर डाइनिंग टेबल भी लगा सकते हैं आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, अब देखिए ठीक सामने ग्यारह फीट बाई ग्यारह फीट सात इंच का एक रूम दिया गया है। काफ़ी स्पेसफुल बड़ा रूम दिया गया है, ये आपको दिख रहा है। रूम की एक विंडो इधर ओपन हो रही है, गेट यहाँ पर लग रहा है, विंडो इधर ओपन हो रही है, काफ़ी स्पेसफुल रूम रहेगा। नैऋत्य कोण में रूम दिया गया है, बड़े बुजुर्गों को इस रूम में रखें, उनका स्वास्थ्य उत्तम रहता है। अब देखिए सीधा सामने सात बाई छः फीट का एक लेट बाथ दिया गया है। ठीक है, जो पूजा घर का दरवाज़ा, लेट बाथ का दरवाज़ा सामने नहीं होना चाहिए, तो पूजा घर को आपको इसके दरवाजे को छोड़कर उस हिसाब से बनाना है पूजा घर का दरवाज़ा। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। लेट बाथ का देखिए तभी आपको ग्यारह फीट का स्पेस दिया गया है। ठीक है, तो आप आराम से पूजा घर को चार फीट पाँच फीट के स्पेस में आराम से बना सकते हैं इस साइड में। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पीछे की तरफ देखिए ओपन स्पेस छोड़ा गया है ताकि इस रूम का, लेट बाथ का, पूरा घर का वेंटिलेशन अच्छे से हो सके। पीछे अदर प्रॉपर्टी है तो आप अच्छे से वेंटिलेशन के लिए ओपन स्पेस छत पर जाल लगा सकते हैं। इधर एंटर करते हैं तो ठीक सामने सीढ़ियों के इस साइड में एक ग्यारह बाई बारह फीट का रूम दिया गया है। रूम की एक विंडो इधर ओपन की गई, आप चाहें तो एक विंडो फ्रंट पार्किंग में भी ओपन कर सकते हैं। रूम काफ़ी हवादार अच्छे से रहेगा। पीछे वैसे ओपन एरिया दिया गया है। ओपन एरिया में जाने के लिए आप यहाँ से दरवाज़ा दे सकते हैं। एक स्टोर रूम दिया गया है, पाँच फीट दो इंच बाई चार फीट का स्टोर रूम दिया गया है रूम में। आप चाहें तो इसको लेट बाथ के लिए भी यूज कर सकते हैं, स्टोर रूम ना बना के लेट बाथ भी बना सकते हैं। वेंटिलेशन इसका इधर साइड में हो जाएगा। तो दोस्तों प्लान आपको कैसा लगा अच्छे से बताइएगा कमेंट करके और लाइक करके हमारा हौसला बढ़ाइए ताकि और भी आपको यूज़फुल हम वीडियो ला के दे सके बना के अच्छे से आपके लिए। तो आज के लिए इतना ही, अपना ध्यान रखें, परिवार के साथ खुश रहें, स्वस्थ रहें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।